www.alinaymanmoon.com हसन अलायारी आपने अल्लाह की सबसे बड़ी निशानी के बारे में टिपनी और बयान क्यों नहीं दिया? सबसे बड़ी निशानी चांद पर लिखा अली नाम है. हसन अलायारी क्या आप अल्लाह के नाम अली और इमाम अली के नाम अली पर विश्वास नहीं करते आप इमाम अली के शिया होने का दावा करते हैं लेकिन चांद पर मौजूद अली के नाम पर आप चुप हैं चांद पर नाम को लेकर हसन अलायारी बयान देंगे या चुप पी साधे रहेंगे आपने हजारों विडियो बनाए है लेकिन चांद पर इमाम अली के नाम के बारे में एक भी नहीं अगर आप किसी से डरते हैं और नहीं जानते की क्या करें तो अली रिजवी की लिखी किताब इस काम में आपकी मदद करेगी इमाम अली का नाम चांड पर लिखा है और मुसनिफ अली रिजवी ने चांड पर इमाम अली के नाम के बारे में 370 सफ़ात पर मुश्तमिल किताब लिखी है ये किताब अन्रेजी में है लेकिन गूगल ट्रांसलेट के जरीये आसानी से अर्दू जबान में तरजमा की जा सकती है किताब का नाम है चांड की निशानी नाजल हो गई इसलाम पूरी दुनिया में पहल जाएगा चांद पर इमाम अली का नाम अल्लाह की फतह का ज्हंडा है किताब www.alynameonmoon.com से डाउन लोड की जा सकती है चांद पर इमाम अली के नाम के हवाले से कराची पाकिस्तान में तीन रोजा कांफरेंस का इनिकाद किया गया इस कांफरेंस की मुकमल वीडियो यूट्यूब पर उर्दू जबान में देखी जा सकती है इस वीडियो में हमने चांद कांफरेंस पर इमाम अली के नाम का सिर्फ 10 मिनिट का वीडियो ट्रेलर दिखाया है www.alynameonmoon.com और एक खुबा जो मुला का है वो टौलिब जोहृषिसाभ ने अपनी जो किताब लेकी इमाम मेहदिया चाहिता का हवाला दिया है उसमें बिल्कुल ऐसी ही क्यापियात है खुबा इस वीडियों फेंगे ale ओिए बिल्कुल आखिया है ज़हूर मेहदिया रिवायत है, सल्मान अबुजर ने तो मुला अलिय लिए लिए लबी बात है आखरी हिसाब पेश कर रहो कहा या सल्मान अना अबू कुले मुमिन वा मुमिना ऐ सल्मान, मैं हर मुमिन और मुमिना का बाप हूँ या लिया अना तामतु अल्कुब्रा औरे मैं वो सबसे बड़ी कियामत के नाम है मैं सबसे ज्यादा बड़ा गिरा देने वाला हूँ पना कर देने वाला हूँ अनल हाकातु अनल कारियातु अनल गाशिया औरे मैं ही हूँ हाका मैं ही हूँ अल कारिया मैं ही हूँ अल्गाशिया अल्लाव अक्बर अनल्मुम्तहिनत नाजिला मैं अली हूँ जो नाजिल होने वाला इम्तिहान हूँ और कहाँवणनो आयातो वाद्डलालातो वाल्गुजब वालवजुला और ए सल्मान अबुदर हम एहल बैत है कि जो अल्लह की आयात है जाटकी दलीले हैं अला के हिजाब है अला के तार्फ की वजा है जाली जाली बात खत्म ली हूई रिवायत जारी है एक मुला ने जुमकर सलमान की तरण देखा और इस मकाम के खा। अल्ला हुआद्बर इनी कुतिबा इसमी अर्षफसत करा यकीनिन रे सल्मान जब मैंने अपना नाम अर्श पे लिखा तो वो काइम हुआ वाद समाई फकामत आस्मानों पे लिखा तो वो खड़े हो गये वाद अर्ज फुरशत और जब जमीन पर लिखा तो बिछ गयी वा अलल जिवाल फरसत मेरा नाम पहाडों पर लिखा तो वो जमीन में गड़ गए अल्लाहु अक्बर वा अलल रीह फजरत और जब हवा पर लिखा वो चलने लगी वा अलल बर्द के फलामा आओ जब बिजली पर लिखा वो चमक उठी यह अली का नाम है जब बिजली पर लिखा तो वो चमक उठी वा अलल दर के फाहमा आओ वारस के कत्रों पर लिखा तो वो गिरने लगे वा अलल नूर फसता आओ और जब नूर पर लिखा वो रोशन हो गया वा अलल सहावे और फदामा आओ जब बादलों पर लिखा, वो बरसने लगे, वा अलन रादे, वा खचाओ, मेरा नाम, जब बिजली की कड़क पर लिखा गया, वा खजूओ खचूओ से गिडगणाने लगी, वा अलन लेले फदुजाओ, वा अज्रमा, और जब रात पर लिखाओ, तो वो तार्गाली हो जब हर चीज़ पर मौला अली का नाम है, तो अगर चांद पर एक बाहिए चीज़ है, जिस पर अली का नाम नहीं होगा, तो अगर चांद रह गया, जिस पर नहीं होना, तो अगर चांद रह गया, पर काइनात की हर चीज़ पर मौला अली का नाम है, तो सिर्फ चांद रह मुला ने कहां पर का कि मेरा आदाम चाल पर नहीं होगा हर चीज़ पर मुला अली का नाम है की बात थी थकाफत की अब आपकी शरीयत की बात है कि भाईयां तैजी वो थकाफत तो जुड़ी हुई है चांद सूरच से, सितारों से, आफताप से, बुरूच से लेकिन आपकी शरीयत भी खारीज नहीं है चांद सूरच से बगहर उसके एक कदम शरीयत और फिकाफ नहीं चड़ सकती लड़कडा के गिर जाएगी इसलिए के सूरच से तजबीदी कुरान में अला ने नबी को चांद से तजबीदी इमाम को अली को और नबी ने अपना पूरा दीन अली के हवाले कर दिया यानि सूरच ने अपने हुकूच चांद को दे दिये अब क्यामत तक शरीयत सूरच से नहीं चलेगी चांद से चलेगी क्या अब आब आब आ कर रहे हैं आई जैसी वाबा करनी चाहिए इसलिए कि आप इतने सुनने में इतने मज़े में महव हो जाते हैं कि हमारा अजर देना आप भूल जाते हैं इत्तौन सुनाएगा आपको ये बाते हैं शरीयत सूरज से नहीं चल लएई शरीयत चांद से चल लएई है अगर चांद ना निकले तो एद नहीं होती चांद ना निकले तो रमजान नहीं होता अरे अगर आज ना निकले तो एदे मेलादू नभी गया चांद निकले तो तवीद का काम हो चांद निकले तो उवल तवीद दूसरे रोजे واجب روزے رک کے نہیں جا سکتے जब तक चांद नहो रोजे भी चांद अगर चांद नहो तो जगात वाजब नहीं होती चांद नहीं निकले तो जिहाद नहीं होता चांद नहीं निकले तो खमस नहीं मिलता और कोई ये पूछे तुम तो कहते हो बारा इमाम चांद तो एक एहमत चांद तो एक ही है लेकिन साल में बारा बार चुटता है अव्वल आना मुहम्मद आखिर आना मुहम्मद वासत वाकुल आना मुहम्मद चांद एक ही है मुहम्मद एक है कभी अली बन के आया कभी हसन बन के आया तब हुसाइन देखा हाँ शरीयत जो है वो चांद से मतालिक है इसलिए कह दिया जन्तरी नहो तो कैसे पता चले कि आज चांद जो है तीन दिन तहत उश्वाँ और अकरब में रहेगा क्या मतलब है ये सूरच को कोई परिशानी नहीं हो रहे है नहीं साथ सूरच तो बात्शा हो है उसके पीछे अकरब नहीं लग सकता लेकिन चांद के पीछे अकरब लगा है वो भी तीन अकरब पीछे लगे ये क्या होँआ सूरच निकला सूरच निकला सब चीज़े नुमाया हो गए इदर सूरच 2016 दूबा और जैसे ही चान निकला सब निकल पड़े चोर भी निकल पड़े साब भी निकल पड़ा बिछो भी निकल हश्रातुलार्स की उड़े रेंगने लगे पता चला जब चान का दौर आता है तो सब कुल बुलाने लगते हैं तो भाई सूरच का दौर खत्म हुआ चान का दौर क्यामत तक जा रहा है आपकी शरीयत सूरच से नहीं जुड़ी हुई है चान से जुड़ी हुई है और गालिब ने यही कहा कि सूरच के बाद आपको चान को मानना है चान को मानना है तो चान जो है वो अली है चाशूसी शिर्कत करने के लिए जो नड़ से तर्शिभ लाए हैं मबलिग इस्लाम अल्मा स्यद ताहराली काजमी सहaupt को कि वो अपना खुद्भा पेश करें अल् масс स्यद ताहराली काजमी सहुद्ध नारए-टक बीर भी उनको अपने अपने फजल से अता किया है देखें चांद पर कितने साल हो गए हम कहानियों सुने चांद पर बढ़िया रहती है योरब में लिका फेस इन दा मून चेहरा है चांद के उपर कोई कहदे चांद के उपर टेड़ी मेड़ी लकीर लगी हुई कोई कुछ कह दे कहा गोहर शाही है यहां के किसने का उसकी तस्वीर है सारी दुनिया ने माल लिया इनसानियत का मिज़ाज है ऐसा कि जो भी बे मकसद बात हो उसे माल लेते है कि जो बे मकसद बात हो उसे माल लेते है लेकिन जहां पर मकसद नजर आए उसको मानने से रुक जाते क्यों? क्योंके वहाँ जहाँ मकसद है वहाँ फजल है जहाँ फजल है वहाँ हसद है याली याली जहाँ जहाँ फजल है वहाँ हसद है वहाँ हसद है भई देखें कोई ये फजीलत भी याली को मिल गई याली याली वह ये फजीलत बेली को मिलगी मुझे हैरानी है कि मुसल्मान अली का नाम लेने से क्यों घबराता है अली आए तो इसलाम आया अली ने आँख खोली तो हिकमत के दर खुले अली बोले तो कुरान को सुबान मिली अली ने हाथ उठाया तो अदालत को मीजान मिली अली चले तो तोहीद के चराफ चले अली ने अली बड़े तो कुफर की जुल्मत भागी अली सोए तो रिसालत की किसमत जागी हरे फिस्टर पे कदम तो नफसुला बने खैबर में अलम तो यदुल्ला बने मंदर कोसैन पे नजर तो आनुल्ला बने कोसैन अली के किनारे कोनैन अली के सहारे विगड़े तकदीर इसलाम तो रिसालत अली को पुगारे अरे तुम किस इसलाम में चल पड़े प्यारे अली को छोड़कर किनारे किनारे सुभान अल्ला अल्ला फिर अपे जहां तोहीद की अबादियत है वहां वहां अली की विलायत है जहां तक रसूल की रिसालत है वहां वहां अली की खिलाफत है जहां इसलाम का इक्तिदार है वहां अली की हिदायत है अरे तुम अली का नाम क्यों नहीं लेते क्या शिकायत है अली का नाम लेना मुमिनों की अबादत है अली का नाम लेना मुझाहिदों की आदत है नाम अली मुश्किल कुशा है ये जिबरील जानता है अली का नाम जीत की अलामत है कौमिटी मानती है अली का नाम फता की जमानत है पाक फोड जानती है सारा जहां अली से सारा जहां पड़ रहा है अली से सारा समाच चल रहा हर दम अली अली है हर कदम अली अली है नगर नगर अली है गली गली अली है पहले जमीन पर भी अली अली था आचान पर भी अली अली नाराय है नरी, चमन चमन गली गली, नगर नगर गली गली, नाराय है नरी बेश्चिछ अच्छाय है ल्लाहु अच्छाय है यह र मकाम पर काइनात में अली इसलिए है जालिका फदलुल्लाह युटि है मैं ये शाओ, ये ल्लाहु जिसे चाहता है देता, वाल्लाहु जुल्फद्लिल अजीम, 62 सुरत न्चुम्ह की पांचवी आयत है, वाल्लाहु ज अजिसे रब काईनात अजीम के कितना बड़ा फजल होगा रब काईनात की अजमत का तकाजा है कि जिस फजल को अजीम के उस फजल का तास्र काईनात में हर मकाम पर नज़र आए इसलिए हर जगा अली अली है के अल्लाह और रसूल ने चाहा है के अली अली हो Ali, Rizvi is author of book titled The Sign on Moon Has Been Revealed, Islam Will Take Over the World the book titled the sign on moon has been revealed Islam will take over the world can be downloaded from www.alinaimonmoon.com